हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है हमारे YouTube channel Bhola Sah diesel mechanic में। मेरा नाम जान लीजिए भोला सा। तो फ्रेंड, आज का जो वीडियो बताने वाला हूँ वो है jarman wall के ऊपर, जो कि jarman wall में किस तरह से लाइनें उसमें आती है, कौन सी लाइनें कैसी लगेंगी, उसके बारे में एक दोस्त ने हमारे कमेंट में बताया था कि jarman wall के पाइप के बारे में बताओ। तो जो कि jarman wall को किस कई तरह के भाषा में बोला जाता है, कोई डिस्ट्रीब्यूटर उसको बोलता है, WEBCO Distuvetor, कोई jarman wall बोलता है। तो हम अपनी ही भाषा में बात करेंगे jarman wall का, जो कि टेलर गाड़ियों में ज़्यादातर आता है। टेलर गाड़ियाँ जितने भी आती है उसमें jarman wall आता ही आता है। तो उसके बारे में बात करूँगा कि कौन सी लाइनें कहाँ पे लगेंगी, जो कि आप लोगों के लिए बेहद ये जानकारी बहुत अच्छी रहेगी और उसके लिए बता रहा हूँ। तो हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन घंटी पे ऑल पे प्रेस कर दिए ताकि नोटिफिकेशन हमारा आपके पास मिलता रहे। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, हमारे पास ये jarman wall पड़ा हुआ है, देख सकते हैं कि ये है jarman wall, जो कि टेलर गाड़ियों में आता है jarman wall ये। तो सबसे पहले हम बता बता देता हूँ आपको कि यहाँ पे दो लाइनें आएगी। ये हमारा लाइन नहीं है, कोई इसमें प्रेशर पाइप कोई नहीं लगता है, सिर्फ इसमें दो प्रेशर पाइप लगती है, जो कि आप लोगों को ट्रॉली गाड़ियों में लगती है। जो कि अक्सर आपने देखा होगा कि ट्रॉली में दो पंजे आते हैं, जो कि ट्रॉली में जोड़ना पड़ता है, हॉर्स में, हॉर्स से ट्रॉली में। तो ये हॉर्स का है, तो इसमें आप मेन और रिटर्न कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मेन रिटर्न कोई भी इसमें लगा सकते हैं, बस पंजा को दबाना है, दबा कर देख लेना है इसमें प्रेशर किस में आ रहा है, तो वो मेन है। तो ये हो गया मेन रिटर्न का, समझ में आ गया कि यहाँ पे मेन लगा सकते हैं या यहाँ पे मेन लगा सकते हैं। जिसमें हवा आ गया आपका वो मेन है, ठीक है। तो चलिए इसका काम कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं तीन लाइनें जो लगती है, पतली लाइनें, और यहाँ पे भी एक लाइन आएगा, यहाँ पे लाइन आएगा ही आएगा। और इस तीन लाइनें के बारे में बात करते हैं। तो ये तीन लाइनें का काम क्या है, सबसे पहला बात कि जो हमारा छोटा, मैंने ड्राई वाल के बारे में कल बताया, पिछली वीडियो में मैंने दिखाया कि ड्राई वाल से कहाँ से कहाँ लाइनें आती है, और आज ये jarman wall का है। तो सबसे पहले क्या करना है आपको कि जो एक्स्ट्रा टंकी चेचिस के पास में देता है, आपने देखा होगा कि छोटा टैंक देता है, jarman wall के पास में ही देता है, जो कि चेचिस में देता है एक्स्ट्रा टंकी छोटा सा, उसमें से एक लाइन आएगी, इसमें लग जाती है। यहाँ से लाइन लग गई तो छोटे टंकी से यहाँ पे लग गई। अब छोटे टंकी से जब यहाँ पे लगाना है तो उसमें से एक पतली लाइन लेकर अपने को सीधा चला जाना है हमारा हमारे हैंड ब्रेक लीवर के पास में। तो वहाँ पे चला गया मेन, उसमें हवा का काम करने लगा। अब चलिए दूसरी लाइन की बात करते हैं। अब इसमें लाइन की बात करते हैं फ्रेंड, तो हैंड ब्रेक से एक और लाइन आती है जो कि चौबीस नंबर की लाइन उसमें आती है। तो वो चौबीस नंबर की लाइन आपकी क्या होगी, उसमें से दो लाइन बनानी है।
जब हैंड ब्रेक से आप एक लाइन लेकर आ रहे हैं हैंड ब्रेक लीवर के पास से, तो उसमें पतली लाइन एक बनानी है और एक मोटी बनानी है चौबीस नंबर की। तो वो लाइन क्या होगा, आपके हॉर्स जो आता है एक्सल, उसमें सीधा डाल देना है चौबीस नंबर का, जो कि उसमें से टी बनाकर डालना है। दो बूस्टर आते हैं तो उसमें सीधा लगेगा टी, सीधा लगाएंगे और उसमें से टी बनाकर हम दोनों बूस्टर में डाल देंगे। और उसमें से एक पतली लाइन लेनी है तो यहाँ पे लग जाएगी। ध्यान रखना है, जो हैंड ब्रेक से हमारा लाइन आता है सीधा हॉर्स में लग जाएगा और हॉर्स के बाद में वो सीधा उसमें से एक लाइन निकालना है पतली, टी बनाकर इसमें भी डाल देना है। ये इसका हो गया कंप्लीट। अब बात करते हैं इसका। तो सीधा है पैडल वाल में आपको पता है कि दो ब्रेक की लाइनें आती हैं। तो जो दो ब्रेक की लाइनें आती है फ्रेंड, उसमें से आपको क्या करना है, चेसिस में आपने देखा होगा कि राइट साइड जो आता है डिफरेंशियल हमारा आता है, यानी क्राउन, क्राउन के जस्ट पास में ही एक रॉड लगा रहता है, वो चेचिस वाल जो आता है उसमें से हमारा सीधा ब्रेक पैनल वाल से उसमें लगाना है, सीधा उसमें लगाना है। उसके बाद से उसमें भी एक पतली लाइन आएगी, उससे भी एक पतली लाइन निकालना है। सीधा हमको उस वाल में लगाकर उसमें से एक पतली लाइन निकालनी है जो कि पीले कलर की लाइन आती है। आपने देख लेना वहाँ पे जाकर, आप राइट साइड में आपका वाल लगा हुआ है चेचिस में, जो कि डिफरेंशियल में जो हमारा रॉड लगा रहता है, तो वहाँ पे, तो वहाँ से आपको एक जब उसमें जुड़ जाता है तो उसमें से भी एक पतली लाइन बनानी है और इसमें जोड़ देनी है। तो ये इसका कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं इसका लास्ट वाले का। तो इसका काम क्या है, जो फिर से एक पैनल वाल से लाइन लेना है ब्रेक और फ्रंट ब्रेक में देना है, जो कि फ्रंट, फ्रंट टायर जो आगे की टायर होती है उसमें देना है और उसमें से फिर एक लाइन बनानी है और यहाँ पे लगा देना है। तो ये तीन लाइनों का काम कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मैं फिर से आपको बता दूं, एक एक करके फिर से मैं समझा देता हूं कि पैडल वाल से पीली लाइन आती है जो कि हमारा चेचिस में लगा रहता है डिफरेंशियल के पास में, यानी क्राउन के पास में राइट साइड में, जिसमें रॉड लगा रहता है क्राउन में। सीधा पैनल वाल से लाकर उसमें जोड़ देना है, उस वाल में जोड़ देना है जो कि वो ब्रेक पाइप है, और उसमें टी बनाना है पतली लाइन का, इसमें लाकर जोड़ देना है। तो इसमें काम हो गया कंप्लीट। उसके बाद ये हो गया हमारा हैंड ब्रेक का, जो हैंड ब्रेक से प्रेशर इसमें आना चाहिए। अगर इस, इस बीच वाले लाइन में प्रेशर नहीं आएगा तो ये वाल आपका काम नहीं करेगा, हैंड ब्रेक आपका छोड़ेगा नहीं। जो कि आपने अक्सर देखा होगा कि हैंड ब्रेक लग जाता है और हैंड ब्रेक हमारा कुछ आवाज़ ही नहीं करता है, फुस या कुछ आवाज़ ही नहीं करता है, तो इसके कारण होता है। तो इसमें हवा आना चाहिए। ये हो गया हैंड ब्रेक का, जो कि हॉर्स हमारा क्राउन में जो हैंड ब्रेक हमारा पार्किंग ब्रेक बोलते हैं उसके लिए आता है। तो उसमें जैसे डिफरेंशियल में हमारा हैंड ब्रेक में जोड़ेंगे, वहाँ से फिर पतली लाइन लेनी है, इसमें जोड़ देनी है। तो ये हो गया इन दोनों का। अब यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि फिर से एक और पैडल वाल से लाइन आती है, तो वो पैनल वाल की लाइन जो है आपकी फ्रंट टायर में लगेंगी दोनों में। वहाँ से जैसे ही पैनल वाल से लाते हैं वहाँ से टी बना लेनी है। ये हो गया टी, जैसे कि देखिए ये हमारा पैनल वाल से लाइन आया, उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, टी बनाना है, दोनों दोनों फ्रंट में दे दिया। उसमें से फिर एक पतली लाइन लेनी है, लाकर इसमें जोड़ देनी है। ये तीनों लाइन की कंप्लीट हो गई। तो आप लोगों को शायद समझ में आ गया होगा, और नहीं समझ में आए तो कमेंट में भी ज़रूर बताइए, समझ में आए तो भी कमेंट बताइए, हमारा वीडियो को कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो। ठीक है, याद रखना है पीली, हरी और ब्लैक, ये तीन लाइनों को अगर समझ में आ जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा इस jarman wall के लिए। इसमें पीली लाइन पतली लगेगी, इसमें हरी लगेगी, जिसमें प्रेशर इसमें आना चाहिए, और इन दोनों में ब्रेक से आना चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर हमको बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye all friend, thank you.